Namaskar Doston, Akhilesh Yadav और समाजवादी पार्टी ने जैसे ही पूर्वांचल के भीतर अपनी ग्रिप टाइट करनी शुरू करी, इंडिया गठबंधन ने पकड़ बनानी शुरू करी, वैसे ही CBI की तरफ से टन से अखिलेश यादव को समन आ गया। बोला कि आप गवाही दीजिए आकर कि खनन जो घोटाला हुआ था, खनन का जो मामला चल रहा है, उस मामले में क्या-क्या हुआ था, आप हमको आकर गवाही दीजिए। तो अचानक से CBI बेचैन क्यों हो गई, अचानक से भारतीय जनता पार्टी के भीतर खलबली क्यों है और पूर्वांचल को लेकर ही खलबली क्यों है, हम आपको इस वीडियो में आज दूध का दूध पानी का पानी करके बताएंगे।
यह पहली बार CBI नहीं बुला रही है। याद करो नेताजी और हमारे परिवार को कितने दिन CBI के अंडर रहना पड़ा।
हुआ ये दोस्तों कि कल की तारीख में हमने आपको अपडेट किया था कि गुड्डू जमाली ने आजमगढ़ से गुड्डू जमाली आते हैं, दो लाख छाछठ हजार वोट उन्होंने पाए थे और उनको समाजवादी पार्टी ने अपने में शामिल करा लिया है। उसके बाद ये कहा जाने लगा कि अखिलेश यादव जो है फिर से आजमगढ़ से चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि आजमगढ़ से पिछली बार वो चुनाव लड़े थे और जब अखिलेश यादव आजमगढ़ से चुनाव लड़े थे तो narendra modi और योगी आदित्यनाथ की पूर्वांचल में जरा भी नहीं चली थी। बिल्कुल जिम्मेदारी से कह रहे हैं, जरा भी नहीं चली थी, क्योंकि narendra modi, आपको याद होगा कि narendra modi जी ने बनारस के भीतर चुनाव जीतने के लिए तीन-तीन दिन, चार-चार दिन का डेरा वाराणसी में डालकर रखा था, फिर भी आसपास की जो लोकसभा की सीटें हैं वो बचा नहीं पाए थे। कौन-कौन सी सीटें थीं? बनारस में मोदी डेरा डाले हुए थे और गोदी मीडिया ये कह रही थी बड़ा मोदी जी बनारस में हैं तो आसपास की सीटों पर उसका असर पड़ेगा, ये होगा वो होगा। हुआ क्या? बिल्कुल उल्टा ढाक के तीन पात। क्या हुआ देखिए, बनारस से सटी हुई चंदौली जो सीट थी, चंदौली के ऊपर इनके जो, अ, पांडे जी थे, लड़ रहे थे चुनाव, क्या नाम है उनका बताते हैं आपको, महेंद्र नाथ पांडे। महेंद्र नाथ पांडे बमुश्किल तेरह चौदह हजार से चुनाव को जीत पाए थे। बगल की सीट है चंदौली, बनारस के बगल की। मोदी जी का इतना असर और योगी जी का इतना तगड़ा रौला होता तो वो सीट बहुत भारी अंतर से जीतते। चलिए चंदौली छोड़ दीजिए, चंदौली से आगे बढ़िए, उसके बगल की सीट है गाजीपुर। गाजीपुर में मनोज सिन्हा जो है वो अफजाल अंसारी से चुनाव हार गए थे। हुआ क्या, क्या करना पड़ा मनोज सिन्हा को? जम्मू कश्मीर का गवर्नर बनाना पड़ा। मनोज सिन्हा हार गए। चलिए बगल, उसके बगल की भी सीट पर कोई असर narendra modi और, और योगी आदित्यनाथ का नहीं हुआ। उसके और बगल की सीट पर आप चलिए, कौन सी सीट है? घोसी। घोसी पर भी बीएसपी के अतुल राय ने भारतीय जनता पार्टी को मुंह के बल उठाकर पटक दिया था, हरा दिया था, तो अतुल राय भी वहां से जीत गए। उसके बगल की घोसी, घोसी के भी बगल पर चलिए आजमगढ़ की लोकसभा सीटें की बातें कर रहा हूं मैं भाई साहब। लोकसभा में फिर आजमगढ़ चलिए, आजमगढ़ में अखिलेश यादव ने किस तरीके से हार चटाई थी, धूल चटाई थी भारतीय जनता पार्टी को, मालूम ही है आपको।
फिर उसके बगल की सीट पर चलिए अंबेडकर नगर। अंबेडकर नगर में क्या हुआ कि अंबेडकर नगर में रितेश पांडे, जो कि अभी ये पांडे जी चले गए हैं भारतीय जनता पार्टी में वोट देकर, जो उनके लड़के हैं रितेश पांडे, रितेश पांडे ने जो है भारतीय जनता पार्टी को हरा दिया था। अब तो रितेश पांडे भारतीय जनता पार्टी चले गए, वो अलग बात है। जौनपुर, उसके बगल में आ जाइए पूर्वांचल में, जौनपुर की सीट पर किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को बसपा ने, क्योंकि सपा और बसपा मिलकर चुनाव लड़ रही थी 2019 का, किस तरीके से उठाकर पटका था, हरा दिया था भारतीय जनता पार्टी को। और उसके बगल की सीट पर आ जाइए, लालगंज की सीट पर भी यहां पर बसपा जीती थी, भारतीय जनता पार्टी का क्या हाल हुआ था। तो ये जो 6, 7, 8 लोकसभा की सीटें हैं जिस पर कहा जा रहा था कि मोदी जी बनारस से लड़ेंगे तो आसपास की सीटों पर गर्दा उठा देंगे, सब तहस नहस कर देंगे, सब जीत लेंगे, का जीता, कुछ ना जीत पाए, अपनी सीट बचा पाए, अगल बगल की सीटें हार गए। ठीक, तो
कि भारतीय जनता पार्टी इस समय सबसे ज्यादा कमजोर है, सबसे ज्यादा कमजोर स्थिति में। 10 साल के बाद भी इतने घबराए हुए लोग। और मैं आपसे कह रहा हूं कि यूपी से आए थे, यूपी से ही जाएंगे बाहर।
भारतीय जनता पार्टी को खलबली इसी बात की है, इस बात की खलबली है कि अगर akhilesh yadav फिर से आजमगढ़ चले गए और फिर से जिस तरीके का पूर्वांचल में ये लोग समीकरण बना रहे हैं, तो फिर भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी दिक्कत। एक चीज़ और है कि आजमगढ़ की 10 की दसों जो जितनी विधानसभा सीटें हैं वो सब समाजवादी पार्टी ने जीत ली। और पूर्वांचल की बात कर रहे हैं, 2022 की बात कर लीजिए, 2019 की कर रहे थे, 22 की बात कर लीजिए। 2022 में गाजीपुर में बीजेपी का खाता ही नहीं खुला, पूरा जिला साफ। आजमगढ़ में बीजेपी का खाता ही नहीं खुला, पूरा जिला साफ। अंबेडकर नगर में बीजेपी का खाता ही नहीं खुला, पूरा जिला साफ, समाजवादी पार्टी ने साफ कर दिया। बलिया में 2 सीटें जीत पाए, जौनपुर में 5 सीटें समाजवादी पार्टी ने निकाल ली, पीछे रह गई भारतीय जनता पार्टी। तो पूर्वांचल का जो इलाका है दोस्तों, पूर्वांचल की ये जो बेल्ट है, इस बेल्ट के ऊपर भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा सख्ते में थी। पिछली बार भी इनके हाथ से निकल गई थी, इस बार भी अब इनको लग रहा है कि इस बार तो पिछली वाली लहर भी नहीं बची है, पिछला वाला माहौल भी नहीं बचा है, तो अब भारतीय जनता पार्टी पूर्वांचल के भीतर अपना गुड़ा गणित सेट करने के लिए उधर के जो लोग हैं, चाहे रायबरेली हो चाहे अमेठी के विधायक हो, इन सब विधायकों को अब ये एक बात ये भी कही जा रही है कि भाई akhilesh yadav ने 10 विधायक 3 मंत्री तोड़ लिए थे 2022 के चुनाव से पहले, तो अब भारतीय जनता पार्टी ने 7 तोड़ लिए हैं। हालांकि अभी तक उन लोगों ने समाजवादी पार्टी छोड़ी नहीं है और akhilesh yadav ने कहा है कि हम इनको लेंगे नहीं वापस दोबारा, चाहे वो मनोज पांडे हों चाहे वो दूसरे लोग हों जो साथ में गए हैं। अच्छा, अब एक चीज़ और है कि CBI का जो सम्मन है उस पर भी आपको एक बार की नज़र डालनी चाहिए। CBI का जो सम्मन है, है akhilesh yadav को, वो कल आया। कल आया कब? जब गुड्डू जमाली समाजवादी पार्टी में शामिल हो रहे थे। गुड्डू जमाली का समाजवादी पार्टी में शामिल होने का दोस्तों सीधा सा, बिल्कुल सीधा साफ सा मतलब है एक, वो मतलब ये है कि आजमगढ़ की जो सीट अभी भारतीय जनता पार्टी के पास है, निरहुआ जहां से सांसद हैं, वो सीट फिनिश, खत्म, वो सीट जाने वाली है भारतीय जनता पार्टी के हाथ से। तो CBI का समन टक से गिरता है और अखिलेश यादव अब इस बात पर अड़ गए हैं कि हम CBI को गवाही देने के लिए दिल्ली नहीं जाएंगे जी। जिस तरीके से आपने सम्मन भेजा है उसी तरीके से आप डिजिटल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके हमसे गवाही ले लीजिए, पूछ लीजिए क्या पूछना है, कहाँ कहाँ खनन हो रहा था, फावड़ा किसने चलाया, कहाँ कहाँ कितना कितना गड्ढा खोदा गया, हम बता देंगे जितना हमको मालूम है, क्योंकि गड्ढा तो हम खोद नहीं रहे थे। जहाँ की ये बात है, कहाँ की बात है ये दो हज़ार, क्योंकि कहते हैं कि 2013 तक ये खनन वाला विभाग समाजवादी पार्टी के जो मुख्यमंत्री थे अखिलेश यादव उनके पास था उस समय। उसके बाद जो है इसका अलग से मंत्री बनाया गया और इसमें 2019 में एक रिपोर्ट दर्ज कराई गई थी जिसमें कहा गया था बड़ी इसमें खामियां हैं ठेका पट्टा देने में और इस खामियों के चलते इसमें लगभग 100 करोड़ रुपए के घोटाले की जो है गुंजाइश हो सकती है। ऐसा ऐसा करके ये जांच जो है कोर्ट से CBI को दी गई थी। इसमें अखिलेश यादव का सीधा नाम है नहीं कहीं पर, रिपोर्ट में ना एफआईआर में। अखिलेश यादव से पूछताछ करने के लिए बुला रहे हैं कि आपसे पूछताछ करी जाएगी। आपने मतलब अब विपक्ष में है अखिलेश यादव तो कुछ भी हो सकता है, विपक्ष में है अखिलेश यादव तो इनको तो दरोगा भी थाने में पूछताछ करने को बुला सकता है कि आपके राज्य में जो है उस समय एक गौरैया मरी थी पूरब दिशा में, तो उस गौरैया की मृत्यु कैसे हुई थी, इसलिए हम आपसे जो है पूछताछ करना चाहते हैं। अब मुख्यमंत्री क्या बताएगा कि भाई पूरब दिशा पूर्वांचल में कहीं एक गौरैया की मृत्यु हो तो उसमें हम बताएं कि कैसे क्या हो गया था। तो वही बात है कि जब हमीरपुर शायद है ये जिला या इसी तरफ जिला है, जिलाधिकारी इलाहाबाद हाईकोर्ट में मामला गया था और ये मसला था हमीरपुर में, जी हाँ हमीरपुर में ही खनन घोटाले का मामला जो है वो था। अब उसमें अखिलेश यादव से पूछा जाएगा कि भैया अखिलेश यादव जी आप जो है पांच कालीदास मार्ग पर बैठकर जब सरकार चला रहे थे या पंचन तल पर जब बैठकर सरकार चला रहे थे या लोक भवन में जब बैठकर सरकार चला रहे थे आप, या जब विधानसभा के भीतर होंगे तो हमीरपुर में जो है खनन हो रहा था, उस खनन में इतना इतना ज़्यादा खोद लिया गया या ठेका पट्टा ऐसे ऐसे हो गया, वो कैसे हो गया आप हमको बताइएगा। तो अखिलेश यादव क्या ही बताएंगे, वो तो अलग की बात है। लेकिन अखिलेश यादव ने क्लियर कट ये बात कह दी है कि हम वहां जाकर गवाही नहीं देंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से गवाही लेनी है तो ले सकते हैं भाई साहब, हम देने के लिए तैयार हैं, जो बात पूछनी है हमसे पूछे, हम बता देंगे। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखों को फारसी क्या। और डिंपल यादव का बयान आया है, डिंपल यादव ने बिल्कुल क्लियर कट कह दिया है, बिल्कुल क्लियर कट कह दिया है, जिस पर हमने आपको ये बात बताई। उन्होंने कहा कि जैसे ही इंडिया गठबंधन मजबूत होने लगा, जैसे ही ये भारतीय जनता पार्टी को लगने लग गया कि अब फिर से लड़ाई मजबूत हो रही है, वैसे ही CBI का सम्मन।
और जो भी समन आया है, जो भी आया है, मैं नहीं समझती ये चुनाव को देखते हुए ही और इलेक्शन के बाद जब गठबंधन हो गया है और जब मजबूत स्थिति है हमारी आज uttar pradesh में, उसको देखते हुए आया है।
पिछली बार भी, पिछले साल भी akhilesh yadav का कहना है कि चुनाव से ठीक पहले उनको सम्मन दिया गया था, बल्कि सम्मन पूछताछ के लिए नहीं, और तब से अब तक ये जांच रुकी हुई थी। ये भी आप देखिए कि तब से 2019 से लेकर तब तक नहीं कुछ पूछा गया, ना बताया गया, तब से सब शांत एकदम सन्नाटे में। और अब फिर से चुनाव से पहले CBI का सम्मन आ चुका है, समाजवादी पार्टी का कहना है। और डिंपल यादव का बिल्कुल साफ कहना है कि सम्मन इन लोगों ने इसलिए भेजा है क्योंकि अब हम लोग मजबूत होने लगे हैं। तीसरी बात, akhilesh yadav ने एक बात और कही कि सम्मन CBI ने भेजा, सम्मन आया, हमको आना चाहिए था, हमको पता लगना चाहिए था, लेकिन CBI ने उधर से सम्मन भेजा, इधर से मीडिया के पास इनपुट आ गया, गोदी मीडिया खबर चलाने लग गया। हमने गोदी मीडिया देखी कि हमारे खिलाफ सम्मन आया है, तब हमने जो है चेक किया, तब हमको मालूम चला कि हाँ गुरु आया है। तो भाई जो लोग सम्मन भेज रहे हैं तो वो जो है गाने बजाने के साथ सम्मन भेज रहे हैं, इसका मतलब दाल में कुछ काला है। समन भेजते ही ये गा, ये गाया जा रहा है कि भेज दिया, भेज दिया, समन भेज दिया, akhilesh yadav को समन भेज दिया, तो इसमें ज़रूर दाल में कुछ काला है, ये akhilesh yadav का बिल्कुल साफ और, और, और खुलकर कहना है। तो आज के वीडियो में मुझे लगता है कि इतना ही। और एक बात और है दोस्तों कि आजमगढ़ से, अ, akhilesh yadav जो है वो चुनाव लड़ सकते हैं, इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। ये वीडियो, अ, लंबा हो रहा है और अगर, अगर करेंगे आजमगढ़ से चुनाव लड़ेंगे तो क्या नफा नुकसान है उसकी भी बातचीत हम, हम लोग करेंगे वीडियो में। इस वीडियो में अभी इजाज़त दीजिए, आजमगढ़ की चर्चा हम लोग अगले वीडियो में कर लेंगे, क्योंकि सामने से इशारा हो रहा है कि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, बंद करिए, दूसरा वीडियो करेंगे। तो अभी इस वीडियो में इस सूचना के साथ इस वीडियो में अभी इतना ही दोस्तों, इजाज़त दीजिए, नमस्कार। ulta chasma uc देखते रहिए दोस्तों और सब्सक्राइब जरूर करिए, आप ही हमारी ताकत हैं, सच को समर्थन देते रहिए। नमस्कार।